नमस्कार मैं खुशी और आप देख रहे हैं आप पियस समाचार आईए रुख करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर खेत्र के गाउं दोस्तपुर शिवली में प्रसिद्ध त्यागी बाबा की मूर्ती की स्थापना धूम नाम से की गई बताया जाता है कि रामसरण दास फैजाबाद जनपत के रहने वाले थे यहां पर रामचरण दास जो इसी गाउं के निवासी थे उनके साथ आये थे और यहां कुटी बना कर रहने लगी थे त्यागी बाबा ने 40 दिन की शमादी लेकर अपरी तपस्या और सिद्धी को प्रदर्सित कर दिया साथ एक बार भरी कल्याडी नदी में दो घंटे पलती मार कर लेटे रहे जिससे उनकी गिंती संथ पुर्सों में होने लगी अनेक सिद्धियों के भंडार होने के बावजू साथी से परिपूर्ण त्यागी बाबा ने यहां साधारण जीवन यापन किया बाबा के शिस्से राम सेवक दास तथा ग्रामीरों का कहना है कि इस स्थान पर भक्ति के कारिक्रम होते रहते हैं और जो भी विश्वास पूर्वर कुटी पर आता है उसकी इच्छा पूर्टी अवश्य होती है इसी गाउं के जोतिशाचार्य एवं आर्पियस समाचार प्रधान संपादक रगुना सास्री हर साल यहां पर विशाल भंडारे का आयोजन करते रहते हैं उनकी इश्वर भक्ति और सिद्धी को देखते हुए गाउं वाला ने उनकी भव्य मूर्टी की स्थापना कराई है पहले मूर्टी की पूजा अर्चना की गई फिर गाउं प्रहमण के बाद गंगर सनान करा कर स्थापित किया गया मूर्ती स्थापना के बाद पैच मूर्ती स्थापना के साथ विशाल भंडारे का आयोजन हुआ जिसमें लोगों ने प्रशाद त्रहड किया इस सब्सर पर ग्राम प्रधान पवन पाल जोते साचार एवं आर्पिये समाचार संपादक रगुना सास्री राजेंदर प्रशाद रानु कुमार राम शक्कर पाल आदी समेत बड़ी संख्या में ग्रामीर मौजूद रहे आचर अर्विंद कुमार वग्यान प्रकास ने पूजा अर्चना का कारे संपन कराया खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमश्कार और देखते रहे आर्पियस समाचार अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुंचाएं